ऑनलाइन प्रतियोगी परीक्षाओं में फर्जी तरीके से परीक्षा पास कराने वाले गिरोह के चार साथियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया। जो जानकारी हमारे पास मिली है उसके मुताबिक रात भर घंटों पूछताछ के बाद पुलिस को और भी कई जानकारियां हाथ लगी है। अब टीम आगे की कार्रवाई में जुट गई है। दरअसल अश्वनी सौरभ द्वारा बताया गया कि यह गिरोह करीब ढाई साल से काम कर रहा है और अब तक एक लाख से अधिक अभ्यर्थियों को फर्जी तरीके से परीक्षा पास करा चुका है। यही नहीं, इसने लाखों रुपए की कमाई भी की है। पुलिस चारों आरोपियों की संपत्ति का ब्यौरा निकालने में जुट गई है और उनके बैंक डिटेल को भी पुलिस खंगाल रही है। जो जानकारी सूत्रों से मिली है उसके मुताबिक जब्त किए गए एटीएम कार्ड में लाखों रुपए मिले हैं। जल्द ही सभी के घरों पर भी पुलिस छापेमारी करेगी। तीन सिटी हेड को पुलिस ने पटना से गिरफ्तार किया है। दरअसल अतुल वत्स गिरोह से जुड़े तीन सिटी हेड को पटना पुलिस की टीम ने हिरासत में लिया है। उनसे पूछताछ की जा रही है। तीनों एक मल्टीनेशनल कंपनी में काम कर रहे हैं जो विभिन्न बोर्ड या विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाएं आयोजित कराती है। पुलिस उनके मोबाइल और एफएसएल में भेजने की तैयारी कर रही है ताकि साक्ष्यों के आधार पर उनकी गिरफ्तारी की जाए। एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लों ने बताया कि मामले के हर बिंदु पर पुलिस जांच कर रही है और पुलिस इस पूरे मामले में जिस किसी का नाम आएगा उनसे पूछताछ होगी और सत्य पाने पर उस पर कार्रवाई भी की जाएगी। गिरोह अपना नेटवर्क इस तरह बढ़ाना चाह रहा था जिसमें परीक्षा पास कराने के लिए कंप्यूटर मैनेज किया जा सके। दरअसल जिस प्रतियोगी परीक्षा में केवल परीक्षा पर ही बहाली होती थी तो उसमें गिरोह को कोई परेशानी नहीं होती थी, लेकिन बड़ी परीक्षाएं जिसमें कंप्यूटर या फिजिकल टेस्ट लिया जाता था उसके लिए गिरोह अंदर की सेटिंग करने की तैयारी में लगे हुए थे। सूत्रों ने बताया कि गिरोह उनके इस नेटवर्क को उस मुकाम पर ले जाना चाहता था जिसमें कैंडिडेट्स को कुछ नहीं करना पड़े और उनके हाथ सिर्फ जॉब लेटर मिले। सूत्रों से जानकारी हमारे पास मिली है उसके मुताबिक पुलिस की एक टीम को गिरफ्तार अश्वनी सौरभ के मुजफ्फरपुर में रामदयालु स्थित नौ टेक्नोलॉजी नामक ऑनलाइन सेंटर, पटना के तीन सेंटर और गया के सेंटर पर छापेमारी की गई है। जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक पुलिस यह पता लगाने में जुटी है कि सेंटर में कौन-कौन से विभागों या बोर्ड की परीक्षाएं ली गई। सेंटर में लगे सिस्टम को भी खंगाला जाएगा। यही नहीं, पटना के मुसल्लहपुर और कंकड़बाग की कई कोचिंग संस्थाओं में भी छापेमारी की जा रही है। Bureau report, live Bihar.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।